हे एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब? सो, आज डिस्कस करेंगे Supreme Court का एक और Landmark Judgement, बेसिकली जो कि रिलेटेड है रिजर्वेशन से। यहाँ पे ये जो रिजर्वेशन, ये पर्टिकुलरली बात करता है मराठा लोगों के रिजर्वेशन के बारे में। सो, इस वीडियो में जानेंगे जो रिजर्वेशन दिया जाने वाला था मराठा लोगों को, क्या वो उन्हें मिलेगा, और तो और इस रिजर्वेशन के कॉन्टेक्स्ट को लेके जो भी यहाँ पे प्रोविजंस है क्या उन्हें सही में स्ट्रक डाउन कर दिया गया है। सो वीडियो पूरा देखिएगा। सबसे पहले इस केस का नाम जान लेते हैं। आप देख सकते हैं Jaishri Laxmanrao Patil versus chief minister of Maharashtra 2021 का लेटेस्ट केस है ये। अगर आप एक ऐसे पर्सन है जो जुडिशरी परस्यू कर रहा है या आप एक लॉ एस्पिरेंट है, सो आपके लिए ये केस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो कुछ फैक्ट्स क्लियर कर लेते हैं अपने। 2017 में महाराष्ट्र की जो स्टेट गवर्नमेंट है उन्होंने एक कमीशन का एस्टैब्लिशमेंट किया था। आप देख सकते हैं स्टेट बैकवर्ड क्लास कमीशन। इस कमीशन का प्रॉपर और प्राइमरी गोल यही था कि जो भी सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड क्लासेस हैं सोसाइटी में, उनका अपलिफ्टमेंट यहाँ पे हो सके। सो, इसी कमीशन के जो सबसे पहले चेयरमैन चुने गए थे, आप देख सकते हैं उनका नाम था justice gaikwad. ये जो justice gaikwad है, इन्होंने कई अपनी रिकमेंडेशंस दी थी। इन्होंने ये भी कहा था कि रिजर्वेशन मिलनी चाहिए। आप देख सकते हैं 12% रिजर्वेशन मराठा लोगों को मिलनी चाहिए एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में, और 13% रिजर्वेशन की जो सीट्स हैं वो मिलनी चाहिए पब्लिक सर्विसेज में। ये रिकमेंडेशन थी justice gaikwad की बेसिकली। सो, आगे बढ़ते हैं। ये सभी रिकमेंडेशन जो महाराष्ट्र की गवर्नमेंट है वो मान लेती है और इसी चीज़ के परसुएंस में वो एक एक्ट पास कर देती है, जिस एक्ट का नाम है socially and educationally backward classes act 2018। Basically यहाँ पे इस एक्ट को SEBC 2018 के नाम से भी जाना जाता है, तो ये चीज़ आप याद रखिएगा। सो यहाँ पे कई तरह की रिकमेंडेशन दी गई थी, जैसा कि मैंने आपको बताया एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में 12% का क्राइटेरिया था, 13% की जो सीट्स थी वो रिजर्व थी मराठा लोगों के लिए इन द पब्लिक सर्विसेज। लेकिन यहाँ पे 12% और 13% से ज़्यादा जब SEBC act, socially and educationally backward classes act pass किया था महाराष्ट्रियन गवर्नमेंट ने, तो उन्होंने इस रिजर्वेशन का जो क्राइटेरिया लिमिट बढ़ा के उसको कर दिया था 16%। आप देख सकते हैं ये चीज़। सो यहाँ पे एक बहुत ही फेमस केस है और एक बहुत ही Landmark Judgement है Supreme Court का, Indra Sawhney versus union of India. आप सभी जानते होंगे, आप सभी ने पढ़ा भी होगा ये केस। सो यहाँ पे इस केस में बेसिकली Supreme Court ने यही चीज़ हेल्ड की थी कि जो सीलिंग लिमिट है वो 50% से एक्सीड नहीं होनी चाहिए रिजर्वेशन की। बेसिकली यहाँ पे जितनी भी रिजर्वेशन देनी है दे सकता है वो स्टेट, लेकिन 50% से ज़्यादा एक्सीड नहीं करेगी वो लिमिट। अगर वो करेगी तो वो वॉइड हो जाएगी चीज़। लेकिन यहाँ पे जब SEBC act, socially and educationally backward classes act को इस्टेब्लिश किया गया था, तो यही सीलिंग लिमिट 50% से बढ़कर 68% तक हो गई थी। यार आप खुद सोचिए, अगर 50% रिजर्व कैंडिडेट्स के लिए सीट चलिए उन्होंने सीलिंग लिमिट दे दी Indra sawhney के केस में, Supreme Court ने ये चीज़ कह दी कि 50% आप सीलिंग लिमिट रख सकते हैं, उसके ऊपर भी अगर आप ये लिमिट बढ़ाते हैं तो जो अनरिजर्व्ड कैंडिडेट्स हैं वो कहाँ जाएंगे। सो, जब यहाँ पे ये स्पेसिफाई हो जाता है कि जो SEBC एक्ट है वो 68% की लिमिट देता है, बेसिकली 50% का जो क्राइटेरिया है वो भी ये क्रॉस कर देता है, तो उसके बाद ये जो एक्ट है इसे चैलेंज किया जाता है in the honourable Supreme Court में। सो, यहाँ पे कई सवाल ये भी उठते हैं कि जो SEBC Act 2018 है वो कैरी करता है एक substantive question of law. Basically यहाँ पे सब्सटैंटिव क्वेश्चन ऑफ लॉ का सिंपल मीनिंग यही है कि जब किसी लॉ के ऊपर उसकी वैलिडिटी को लेके सवाल उठे, उसकी वैलिडिटी को लेके यहाँ पे क्वेश्चन रेज हुए, तो उसको कहते हैं क्वेश्चन ऑफ लॉ अराइज होना। बेसिकली यही चीज़ यहाँ पे इंश्योर की जाती है सब्सटैंटिव क्वेश्चन ऑफ लॉ में कि वो लॉ वैलिड है या नहीं। सो बेसिकली फिफ्थ मई 2021 को Supreme Court यहाँ पे ये कहते हैं कि जो Indra sawhney case है उसमें जो भी गाइडलाइंस दी थी Supreme Court ने, जो भी चीज़ें ऑब्जर्व की थी यहाँ पे, उसको पूरी तरीके से Supreme Court इस केस में भी ऑब्जर्व करेगा और पूरी तरीके से ध्यान में रखेगा। और इसी चीज़ के रिगार्डिंग जो सीलिंग लिमिट है वो एक्सीड नहीं करनी चाहिए 50% से ऊपर। यहाँ पे जो 50% की लिमिट थी जो कि डिसाइड हुई थी Indra sawhney case में रिजर्वेशन की, बेसिकली वो क्रॉस नहीं होगी यहाँ पे। खैर आगे बढ़ते हैं। रिकमेंडेशन जो दी थी justice gaikwad ने, Supreme Court का ये कहना है वो रिकमेंडेशन कहीं से भी किसी भी तरह का ग्राउंड कैरी नहीं करती और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कंडीशन कैरी नहीं करती जिसके बेसिस पे वो रिकमेंडेशन दी गई थी। बेसिकली यहाँ पे Supreme Court का यही कहना है कि जब भी कोई भी जस्टिस या कोई भी जज कोई चीज़ यहाँ पे देता है, कोई रिकमेंडेशन यहाँ पे देता है, तो उसके पीछे का उसे रीज़न यहाँ पे मेंशन करना ज़रूरी है, एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कंडीशन या कोई ग्राउंड्स मेंशन करना ज़रूरी है जिसके ऊपर वो रिकमेंडेशन बिल्ड हुई है, जिसके ऊपर वो रिकमेंडेशन टिकी हुई है। लेकिन जब justice gaikwad ने रिकमेंडेशन दी थी, आपको याद ही होगा 12% और 13% का जो क्राइटेरिया दिया था, उसके ऊपर कोई भी यहाँ पे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कंडीशन उन्होंने मेंशन नहीं की और उसके बिहाफ पे कोई भी ग्राउंड यहाँ पे स्पेसिफाई नहीं करे थे justice gaikwad ने। सो, तीसरी चीज़ जो Supreme Court ने बोली और जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, Supreme Court यहाँ पे ये चीज़ मेंशन करते हैं कि 102 अमेंडमेंट जब हुआ था in the Indian constitution, so यहाँ पे जो स्टेट के पास पावर थी बैकवर्ड क्लासेस को इस्टेब्लिश करने के लिए वो काफ़ी कम हो गई थी। और अब जो स्टेट है वो यहाँ पे एक पर्टिकुलर स्ट्रेटा ऑफ सोसाइटी या कैटेगरी और क्लास ऑफ पर्सन्स को डिक्लेयर नहीं कर सकता एज बैकवर्ड क्लासेस। ये जिम्मा जो है अब वो है प्रेसिडेंट के ऊपर। बेसिकली यहाँ पे जो स्टेट है भले ही उसके पास पावर नहीं है, लेकिन वो रिकमेंड कर सकता है, सजेस्ट कर सकता है प्रेसिडेंट को कि मिस्टर प्रेसिडेंट ये ये जो स्ट्रेटा है सोसाइटी का, ये ये जो क्लास और कैटेगरी है सोसाइटी की, उसको हमें बैकवर्ड क्लासेस डिक्लेयर कर देना चाहिए, तो आप इस चीज़ को हमारा सजेशन मानिए। लेकिन यहाँ पे स्टेट के पास पावर नहीं है, बस वो एक तरह की सलाह दे सकते हैं प्रेसिडेंट को, और फिर प्रेसिडेंट पार्लियामेंट के साथ मिलके यहाँ पे एक पर्टिकुलर स्ट्रेटा, क्लास या कैटेगरी ऑफ सोसाइटी को यहाँ पे डिक्लेयर कर सकते हैं एज बैकवर्ड क्लासेस। लेकिन ये चीज़, ये जो पावर है वो स्टेट के पास नहीं है अब। बेसिकली यहाँ पे फाइनली Supreme Court अपना वर्डिक्ट देते हैं और वो कैंसिल कर देते हैं Socially and educationally backward classes act को जो कि पास किया गया था 2018 में बाय महाराष्ट्र गवर्नमेंट, उस चीज़ को ही कैंसिल, उस उस एक्ट को ही कैंसिल कर देते हैं Supreme Court यहाँ पे। और बेसिकली जो रिजर्वेशन दिया जाना था मराठा लोगों को, वो भी चीज़ यहाँ पे कैंसिल कर दी जाती है। सो, आज जो मैंने आपके साथ केस डिस्कस किया है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और लेटेस्ट है। अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में यहाँ पे बैठने वाले हैं या कोई भी आप एग्जाम लिखने वाले हैं जो कि जुडिशरी से या लॉ से रिलेटेड है, सो आपको ये केस ज़रूर जानना चाहिए। सो, मुझे उम्मीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। जिस इन्फॉर्मेशन को आप यहाँ गैदर करने आए होंगे वो आपको मिली होगी। Have a great day.